नवरात्र के चौथे दिन की नवदुर्गा का नाम कुष्मांडा देवी है और उनकी पूजा से भक्तों को सुख, समृद्धि और दीर्घायु का आशीर्वाद मिलता है। देवी कुष्मांडा को ब्रह्मांड की सृष्टि करने वाली देवी माना जाता है। उनके नाम का अर्थ है कुष्म यानी छोटा और अंडा यानी ब्रह्मांडीय अंडा, इसलिए उन्हें वो देवी कहा जाता है जिन्होंने ब्रह्मांड की रचना की। कुष्मांडा देवी की कहानी। पुराणों के अनुसार जब सृष्टि का अस्तित्व नहीं था, चारों ओर अंधकार था, तब देवी कुष्मांडा ने अपने हल्के मुस्कान से ब्रह्मांड की रचना की, इसलिए उन्हें सृष्टि की आदिकर्ता माना जाता है। देवी कुष्मांडा की 8 भुजाएं हैं, जिसमें वे कमल, धनुष, बाण, कमंडल, अमृत कलश, चक्र, गदा और जपमाला धारण करती हैं। उनका वाहन सिंह है, जो शक्ति और साहस का प्रतीक है। उन्हें सूर्यमंडल के भीतर रहने वाली देवी के रूप में भी माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि केवल वे ही सूर्यमंडल के तेज को सहन कर सकती हैं। कहानी की दिलचस्प बात, जब सृष्टि का निर्माण नहीं हुआ था और पूरे ब्रह्मांड में अंधकार व्याप्त था, तो इस अनंत अंधकार में देवी ने एक हल्की मुस्कान दी। उनकी इस मुस्कान से प्रकाश उत्पन्न हुआ और ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। यही कारण है कि उन्हें कुष्मांडा नाम से पुकारा जाता है। ऐसी मान्यता है कि उनकी कृपा से जीवन में नई शुरुआत होती है और हर काम में सफलता मिलती है। उनकी पूजा से भक्तों को विशेष रूप से स्वास्थ्य, शक्ति और उन्नति की प्राप्ति होती है।